सोयाबीन का प्लांट डिलीवरी मूल्य 26 जनवरी से 1 फरवरी वाले सप्ताह के दौरान राज्यों मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एवं राजस्थान में कमजोर रहा क्योंकि सोया तेल एवं सोयामील का कारोबार तथा भाव नरम चल रहा है। समीक्षाधीन सप्ताह के प्लांट सोयाबीन का प्लांट डिलीवरी भाव राजस्थान, कोटा में एक सौ रुपये प्रति क्विंटल, मध्य प्रदेश में 50 से एक सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तथा महाराष्ट्र में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल घट गया। अधिकांश मंडियों में सोयाबीन का भाव घटकर सरकारी समर्थन मूल्य से नीचे या उसके आसपास आ गया है, जिससे किसान काफी चिंतित हो रहे हैं। सोया रिफाइंड तेल की कीमतों में भी 10 से 20 रुपये प्रति 10 किलो की नरमी रही। मंदसौर की एक इकाई में सप्ताह के दौरान इसका दाम तेईस रुपये गिरकर आठ सौ चौंसठ रुपये प्रति 10 किलो पर आ गया। महाराष्ट्र की अनेक इकाइयों में रिफाइंड सोया तेल के दाम में 25 से 30 रुपये की भारी गिरावट दर्ज की गई। राजस्थान के कोटा में इसका भाव तीस रुपये घटकर आठ सौ नब्बे रुपये प्रति 10 किलो रह गया। समीक्षाधीन सप्ताह के दौरान अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी नरमी रही। घरेलू प्रभाग में सोयाबीन की औसत दैनिक आवक दो दशमलव चार शून्य से तीन दशमलव एक शून्य लाख बोरी हुई, मगर इसके खरीदारों का अभाव रहा। सोया डीओसी की मांग कमजोर है। अर्जेंटीना में सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने के संकेत मिल रहे हैं, जिससे crude डिगम सोयाबीन तेल एवं सोयामील की कीमतों पर दबाव पड़ने लगा है। उल्लेखनीय है कि अर्जेंटीना परंपरागत रूप से दुनिया में सोया तेल एवं सोयामील का सबसे प्रमुख निर्यातक देश रहा है और भारत वहीं से सोया तेल का सर्वाधिक आयात करता है। ब्राजील में भी सोयाबीन का संतोषजनक उत्पादन होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। सस्ते आयातित सोया तेल की प्रतिस्पर्धा में टिकना भारतीय क्रशर्स, प्रोसेसर्स के लिए मुश्किल हो रहा है। Bureau report, market times TV.